Hello viewers, welcome to the second lecture of subsurface sources of water. आज जो मैं डिस्कस करने वाला हूँ वो है what is infiltration wells and what is springs. तो infiltration wells क्या होता है? These wells are the shallow wells constructed in series along the banks of river in order to collect the river water seeping through their bottoms. तो ये वेल्स जो है वो क्या होता है? शैलो वेल्स होता है जो river along the river bank ये कंस्ट्रक्ट किया जाता है। तो ये जैसे कि आप पिक्चर में देख रहे हैं तो ये एक रिवर है मान लीजिए, तो इसके bank along the bank of the river ये infiltration well सीरीज में कंस्ट्रक्ट किया जाता है, जिसका क्या होता है कि these are covered at the top and kept open at the bottom. इसका जो टॉप रहता है वो कवर्ड किया हुआ रहता है, आरसीसी स्लैब, आरसीसी स्लैब रहता है, और नीचे जो है बॉटम ये ओपन रहता है, जहां से पानी, ओके, यहाँ से पानी सिप कर रिवर से, सिप करके बॉटम से एंटर कर सके इस ऑयल में, तो इसलिए बॉटम ओपन रहता है, यहाँ से पानी एंटर करता है इस ऑयल में। तो ये होता है infiltration well. Okay, so these wells are generally constructed of brick masonry with open joints. इसके साइड में ब्रिक मैसनरी रहता है, ओपन जॉइंट्स रहता है जहां। Okay, manholes are provided for inspection purpose. जो infiltration वेल रहता है इसके ऊपर मैनहोल कंस्ट्रक्ट किया जाता है फॉर इंस्पेक्शन पर्पस। ओके, तो नीचे कितना पानी जमा हो रहा है ये देखने के लिए ऊपर एक मैनहोल रहता है। The various wells are connected by porous pipes to a sump well called jack well. Okay, तो ये अगर infiltration वेल है मान लीजिए, तो इसके अगर सेक्शन हम काट लेते हैं, यानी कि अगर इस वेल को हम इस साइड से देखते हैं तो इसका ये ऐसे ऐसे दिखने में होगा। ओके, तो ये होगा infiltration वेल, इसका sectional view of infiltration well ये होगा। तो दोनों साइड में इधर रिवर है, तो इधर वेल में पानी जमा हो रहा है। ओके, ये है टॉप स्लैब कवर, ये मैनहोल है। ओके, तो ये ब्रिक मैसनरी रहता है साइड में। तो ये होता है infiltration वेल। और हर एक infiltration वेल से एक पोरस पाइप कनेक्ट किया हुआ रहता है, जहां से पानी, इसको जैक वेल बोलते हैं, यहाँ आके ओके इकट्ठा होता है पानी। तो इधर से पानी फिर लिफ्ट करके ट्रीटमेंट करके उसको कंज्यूमर के पास भेजा जाता है। ओके, तो ये होता है जैक वेल और सम्प वेल, जहां से, जहां हर एक infiltration वेल से पानी थ्रू दिस पोरा, पोरस पाइप ये इधर आके जमा होता है। तो ये होता है जैक वेल और सम्प वेल। ओके, तो ये था infiltration वेल।
तो अभी what is springs? The springs is the natural outflow of groundwater at the earth surface is said to form a spring. Okay, अगर ग्राउंड वाटर अगर ग्राउंड वाटर अर्थ सरफेस में अगर फ्लो कर जाए, नेचुरल आउटफ्लो हो ग्राउंड वाटर का अगर अर्थ सरफेस में, तो उसे स्प्रिंग कहलाएगा। तो क्या होता है कि देखिए इसका तीन टाइप का, there are three types of spring generally. One is gravity springs, second one is surface springs and third one is artesian springs. Okay, तो पहले डिस्कस करते हैं what is gravity springs. Okay, तो ग्रेविटी springs क्या, क्या होता है? अगर मान लीजिए ये है, ये है ग्रेविटी springs, जैसे इमेज में आप इधर है, तो ये है ग्रेविटी स्प्रिंग। क्या है? Ground water table rises high and water overflows through the sides of natural valley और डिप्रेशन। अगर due to some reason ground water अगर ऊपर आता है, अगर ग्राउंड वाटर टेबल हाई हो जाता है, तो क्या होता है, ये ग्राउंड सरफेस से इधर फ्लो करने लगता है थ्रू दी वैली और डिप्रेशन। ओके, तो ये होता है gravity spring. Under the action of gravity ये ग्राउंड सरफेस से फ्लो कर जाता है साइड से, तो ये होता है ग्रेविटी springs. और उसके बाद आता है जो ये है सरफेस स्प्रिंग। सरफेस स्प्रिंग क्या होता है, देखिए, impervious obstruction supporting underground storages become inclined causing water table to go up and get exposed to ground surface. अगर ऐसा कोई इम्परवियस लेयर या फिर रॉक का लेयर रहे जिससे पानी नीचे ना जा सके, तो ये अगर इंक्लाइंड रहता है तो क्या होगा, पानी नीचे नहीं जा सकता, तो पानी ऊपर आके जो रेन वाटर, अगर मान लीजिए पानी रेन वाटर से नीचे आ रहा है तो पानी इसके ऊपर जमा होगा, तो पानी नीचे नहीं जा पाएगा, तो पानी अगर तो वाटर टेबल राइज करेगा। ओके, धीरे धीरे, तो वाटर टेबल राइज करते करते क्या होगा, इस ग्राउंड सरफेस से फ्लो करने लग जाएगा एक टाइम, तो ये होगा surface spring due to the inclined layer of the impervious layer. Okay, and third one is the artesian spring. Artesian spring क्या होता है, when the storage is under pressure, okay, the spring formed is known as artesian spring. इसमें क्या होगा कि आ, जो पानी होगा ये प्रेशर में रहेगा, जैसे कि इस पिक्चर में दिख रहा है कि ये परवियस लेयर है, देखिए बीच में एक परवियस लेयर है, मान लीजिए सैंड का लेयर है जो कि जिससे पानी फ्लो कर सकता है, जिसका परमिबिलिटी है। ओके, तो ये है परवियस लेयर। परवियस लेयर मतलब जिसका जिसके अंदर पानी फ्लो कर सकता है, जो कि पानी को फ्लो करने का परमिट देता है। ओके, ये परवियस लेयर होता है जिसका coefficient of permeable coefficient of permeability रहता है। और ये है इम्परवियस लेयर, मान लीजिए कोई रॉक का लेयर जिसके अंदर से पानी नहीं जा सकता, तो अगर बीच में कोई परवियस लेयर रहा होता है और इसके नीचे और ऊपर दोनों साइड अगर इम्परवियस कोई लेयर रहता है, मान लीजिए कोई रॉक का लेयर है दोनों साइड और बीच में सैंड का कोई लेयर है, तो क्या होता है कि पानी बहुत दबाव में रहता है। Water is under pressure hydrostatic pressure में रहता है। तो अगर इस प्रेशर के वजह से पानी क्या होता है ग्राउंड सरफेस से फ्लो करता है और काफ़ी ज़्यादा ऊंचाई तक राइज करता है पानी इस प्रेशर के वजह से ड्यू टू दिस प्रेशर तो ये होता है वाटेसियन स्प्रिंग पानी बहुत प्रेशर से ऊपर जाता है ओके तो ये आ, क्या होता है the water is flowing through some confined aquifer तो ये कॉन्फाइंड एक्वीफर है कॉन्फाइंड एक्वीफर किसे कहते हैं? जिसका दोनों साइड इम्परवियस लेयर लेयर रहता है ऊपर और नीचे और बीच में परवियस लेयर रहता है तो ये होता है कॉन्फाइंड एक्वीफर तो अगर पानी कॉन्फाइंड एक्वीफर में रहता है तो आर्टिसियन स्प्रिंग फॉर्म करता है। ओके और ये होता है नेचुरल ग्राउंड सरफेस तो इसमें से कभी कभार क्या होता है कि पानी जो है गर्म पानी निकलता है okay sometimes discharge hot water due to the present of sulphur in them तो क्या होता है कि पानी में sulphur due to the present of sulphur ये पानी हॉट होता है तो इसे हॉट स्प्रिंग भी कहा जाता है। जैसे कि इंडिया में हरियाणा में सोहाना इन हरियाणा में ये हॉट स्प्रिंग रहता है, जो कि it is insufficient for water supply ये वाटर सप्लाई के लिए नहीं यूज कर सकते हैं हम क्योंकि इधर इसमें सल्फर रहता है। ओके तो ये था spring okay gravity spring surface spring and artesian spring तो ये था infiltration well and spring so if you find this video helpful please like this video share this and subscribe my channel. Thank you.